नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं inner Child healing की। बहुत सारा कुछ अवेलेबल है इंटरनेट पे inner Child के बारे में, inner Child क्या होता है, क्या प्रॉब्लम्स होती हैं, कैसे हीलिंग करते हैं, क्या मेडिटेशंस हैं, बहुत कुछ जो है वो चारों तरफ अवेलेबल है inner Child के बारे में। लेकिन मैं आपके साथ डिस्कस करना चाह रही थी कुछ चीज़ें जो शायद उतनी अवेलेबल ना हो और शायद जो आपको और थोड़ा सा और डीपर लेवल पे हेल्प कर सकें अपने inner Child को हील करने के लिए और आइडेंटिफाई करने के लिए कि जो भी आपकी लाइफ में प्रॉब्लम है वो inner Child से हो रही है या नहीं हो रही है। तो आज हम बात करेंगे पहले तो कि होता क्या है inner Child, फिर हम बात करेंगे कि inner Child issues जो हैं वो क्या होते हैं, कहाँ से आते हैं, रीज़न क्या होता है। और उसके बाद हम बात करेंगे कि कैसे हम inner Child issues से डील कर सकते हैं और उनको हील कर सकते हैं। इनर तो वीडियो शुरू करने से पहले जैसे हम हमेशा करते हैं आपके लिए एक मैसेज ले लेते हैं। ओके, तो जो कार्ड्स आए हैं आपके लिए मैसेज के लिए, वो कार्ड्स हैं magician, knight of swords, queen of pentacle, three of pentacle. मैं इनके नाम भी लेती हूँ कई बार। यूजुअली मैं प्रेफर करती हूँ कि नाम लूँ क्योंकि आप में से काफ़ी लोग जो हैं वो टैरो रीडिंग की सीरीज़ जो है उसको फॉलो कर रहे हैं और सीख रहे हैं, तो उनको थोड़ा सा और हेल्प होता है कार्ड्स को इंटरप्रेट करने में या कैसे आप कार्ड्स को इंटरप्रेट कर सकते हैं। ये कार्ड्स बेसिकली बोल रहे हैं एक्चुअली बहुत अच्छा टाइम पीरियड जो है स्पेशली आपकी फिनेंशियल और मनी ग्रोथ के लिए कुछ अच्छा टाइम पीरियड जो है वो आपकी लाइफ में आ रहा है। मैजिशियन जो है वो रिसोर्सेज बताता है और साथ में नाइट ऑफ सोर्ड्स जो है वो कहीं किसी तरह का एक्शन या न्यूज़ बताता है। क्वीन क्वीन ऑफ पेंटिकल जो है वो डेफिनेटली आपकी लाइफ के लग्जरीज, आपके लाइफ में पैसा, आपके लाइफ में ग्रोथ, आपके लाइफ में अच्छी चीज़ें, अच्छे मैसेजेस जो है वो बताती है। और थ्री ऑफ पेंटिकल आपकी स्किल का इंप्रूवमेंट है, अपनी स्किल से किस तरह की कोई चीज़ लर्न करना या अर्न करना जो है बताता है। तो आपके कार्ड्स बोल रहे हैं कि अगर आप किसी भी चीज़ के बारे में स्पेशली अपने वर्क रिलेटेड या करियर से रिलेटेड किसी चीज़ के बारे में सोच रहे हो तो आप बिल्कुल सही पाथ पे हो, आपको सारे रिसोर्सेज अवेलेबल होंगे। अगर आपको जॉब की कोई कॉल आनी है, आप उसका वेट कर रहे हो तो एक पॉजिटिव रिस्पॉन्स आपको आएगा और आपको अपनी स्किल पे काम करना है, अपनी स्किल इंप्रूव करनी है, लर्निंग करनी है और धीरे धीरे आप चीज़ों को जो है सामने आता हुआ दिखाई दे, देखोगे। इसके साथ में क्योंकि मैजिशियन कार्ड और नाइट ऑफ सोर्ड्स एक साथ हैं, ये कम्युनिकेशन के कार्ड भी होते हैं, तो किसी तरह की कोई पॉजिटिव कम्युनिकेशन है जो आपकी तरफ आ रही है या ऑलरेडी आ चुकी है और कहीं ना कहीं वो कम्युनिकेशन आपकी अपनी स्टेबिलिटी में, आपकी अपनी लाइफ को बेहतर बनाने में, एक लीप ऑफ फेथ लेने में, आगे बढ़ने में, आपको अपना एसेंस समझने में हेल्प करेगी। और उसके साथ में इस कम्युनिकेशन के साथ कुछ ऐसी चीज़ें हो सकती हैं जिनको आप बहुत टाइम से वेट कर रहे थे कि रोशनी में आए, क्लियर हों, सामने आए, वो सामने आना शुरू हो सकती हैं। और ओवरऑल रिलेशनशिप्स के लिए भी ये पॉजिटिव कार्ड्स हैं और ये बोलते हैं कि खुद पे अगर आप बिलीव करते हो और चीज़ों को पॉजिटिवली लेते हो, अपने आप को नर्चर करते हो, तो सारी चीज़ें आपकी लाइफ में पॉजिटिव होंगी।
तो बात करते हैं inner child. Inner child सबसे पहले होता क्या है? inner child हम आ, सब में ना एक आ, एक बच्चा होता है और वो बच्चा क्या होता है बेसिकली, तो मैं बोलूँगी कि inner child जो है वो हमारी कोर एसेंस है, मतलब हमारी सोल, हमारी आत्मा जो है और हमारा एक्चुअल जो मतलब जो एक्चुअल एनर्जी है हमारी, वो इसको inner child बोलते हैं। वो एनर्जी है हमारी जो inner child है। तो आपकी, आपका inner child बेसिकली आपकी आत्मा या आपका सोल का एसेंस जो है, बेसिक जो है आपकी सोल का, वो आपका inner child है। और inner child in generic term में यूज़ किया जाता है जहाँ पे आपको चाइल्डहुड से रिलेटेड या बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो बचपन से आपके साथ चली आ रही हैं, उस तरह के इश्यूज़ आपको हों तो बोलते हैं कि ये inner child issues हैं या आप बहुत ज़्यादा इमोशनल, हम अभी बात करेंगे क्या इश्यूज़ होते हैं। लेकिन आ, मेरी समझ में या मेरे गाइड्स के डाउनलोड के हिसाब से आपका inner child जो है वो आपकी सोल है या कोर ऑफ your essence, मतलब बेसिक जो आपकी सोल का है वो आपका inner child है। अब inner Child issues क्या होते हैं? Inner Child issues होते हैं जैसे आ, आप किन किन चीज़ों से आइडेंटिफाई कर सकते हो कि inner Child issues हैं। कोई भी ऐसा इशू जो आपके सोल के साथ सिंक में नहीं है, which means क्योंकि हर सोल जो है वो बहुत पॉजिटिव होती है, वो बहुत लर्निंग के लिए आती है, वो हर चीज़ को बहुत अच्छे से देख सकती है। सोल को किसी तरह का आ, मतलब एक तरह से किसी तरह का सुपर अटैचमेंट, सुपर डिटैचमेंट वो नहीं होता है। सोल का अपना पर्पस होता है सिर्फ लर्न करना और वहीं से एक सोल जो है वो ग्रो करती है। तो वो एक बेसिक कोर एसेंस है सोल का। अब आप इससे, इस एसेंस से जब भी डाइवर्ट हो तो वो inner Child इशू है। जैसे फॉर एग्जाम्पल आप अंडर कॉन्फिडेंट हो सकते हो, आपको बहुत ज़्यादा डर लग सकता है, तो अब बहुत अलग-अलग तरह के डर आपके दिमाग में हो सकते हैं। आपका अपने आप के ऊपर कॉन्फिडेंस जो है वो बिल्कुल ख़त्म होगा या बिल्कुल कम होगा, अपने आप की वर्थ नहीं होगी, अपने आप को वैल्यू नहीं करेंगे, अपने आप को सबसे कम समझेंगे या नेगेटिव चीज़ें बोलते हैं, अपनी लाइफ के साथ या खुद के साथ डिससेटिस्फाइड रहते हैं, एंग्जाइटी के इश्यूज़ होते हैं, आपको डिप्रेशन होता है, आप, आपको ऐसा लगता है कि आपको कोई प्यार नहीं करता या आप किसी को प्यार नहीं कर सकते हैं, रिलेशनशिप फेलियर्स होते हैं, हेलुसिनेशंस होती हैं, रिलेशनशिप में अदरवाइज इश्यूज़ होते हैं, ऐसे हेल्थ इश्यूज़ होते हैं जो बहुत डीप रूटेड हैं, जिनका कोई रीज़न ही नहीं मिल रहा है लेकिन वो ठीक नहीं हो रहे हैं। स्टेबिलिटी को लेकर इश्यूज़ होते हैं, चाहे वो monetary stability, money wise money का फ्लो हो आपके लाइफ में या दूसरी तरह से स्टेबिलिटी हो, तो इस तरह के जो भी मेजर इश्यूज़ होते हैं, किसी तरह का भी नेगेटिव सिचुएशन जो आपके चारों तरफ हो रही है और आपकी लाइफ में हो रही है, वो बेसिकली आपका inner Child इशू है। और वो inner Child इशू क्यों है? वो inner Child इशू इसलिए है क्योंकि आप अपने सोल के एसेंस के साथ, अपनी आत्मा के एक्चुअल सीख के साथ कनेक्टेड नहीं हो। और लाइक I said कि आपका आत्मा ही आपकी जो है वो आपका inner child है, तो जब वो उसके साथ आप कनेक्टेड नहीं होंगे, जैसे फॉर एग्जाम्पल एक छोटा बच्चा होता है, उसको जब उसकी बेसिक्स नहीं मिलते हैं, आप उसको फीड ना कीजिए या आप उसके कपड़े चेंज ना कीजिए, उसको गीले में रहने दीजिए या आप उसको बिल्कुल ना पुचकारिए, वो रोता है, बहुत ज़्यादा रोता है, बहुत ज़्यादा परेशान होता है। लेकिन जब आप उसको उसके बेसिक्स देते हो तो वो खुश होता है। उसको बहुत ज़्यादा चीज़ों की ज़रूरत नहीं होती है, उसको बेसिक्स मिल जाते हैं तो वो खुश होता है। तो वो एक्चुअली रियल बीइंग है, वो है inner Child, वो है एक्चुअल बीइंग जिसको अपने बेसिक्स जब मिल जाते हैं तो वो अपनी लाइफ में खुश होता है, अच्छा फील करता है। इसी तरह जब आपकी आत्मा है उसका बेसिक रीज़न है लर्न करना और पॉजिटिव रहना, तो जब उसको वो पॉजिटिविटी या लर्निंग मिलती है तो आत्मा खुश रहती है। लेकिन जब वो नहीं मिलती है तो वहाँ पे माइंड और सोल के बीच में एक तरह से डिस्कनेक्ट होने लगता है और उस डिस्कनेक्ट की वजह से ये inner Child issues होते हैं। अब ये inner Child issues जो हैं वो बेसिकली हम दो main reason in inner child issues के निकाल सकते हैं। अगर हम सोल पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, मतलब एक तरह से सोल वर्ल्ड, आत्मा या आध्यात्मिक पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम देखें तो inner Child issues होते हैं हमारे लाइफ लेसन्स की वजह से। जो हमने सीखना है अपनी ज़िंदगी में, हम उस सीख की तरफ नहीं जा रहे हैं और हम उस सीख से डाइवर्ट हो रहे हैं, इसलिए हमें inner Child issues होते हैं, ताकि उन सारे इश्यूज़ के कारण हम उनको एड्रेस करें और जैसे जैसे हम उनको एड्रेस करें, जैसे जैसे हम उनको ठीक करने की कोशिश करें, वैसे वैसे हम अपने अंदर के साथ, अपनी सोल के साथ, अपनी अंतरात्मा के साथ ज़्यादा कनेक्ट हो। तो अगर आप स्पिरिचुअलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे तो ये inner Child issues जो होते हैं ये आपको आपके लाइफ लेसन सिखाने के लिए, आपके लाइफ के पर्पस की तरफ ले जाने के लिए होते हैं। अब बात करते हैं फिजिकल प्लेन, प्लैनेट अर्थ, मतलब हम एक फिजिकल ह्यूमन बॉडी में हैं तो हमें ये भी पता होना चाहिए कि फिजिकल ह्यूमन बॉडी में ये इशू क्यों होते हैं, क्योंकि हर इंसान स्पिरिचुअलिटी और सोल से उस लेवल पे कनेक्ट नहीं कर सकता है। तो ये जानना भी ज़रूरी है कि फिजिकल लेवल में ये इशू क्यों होते हैं। फिजिकल लेवल में ये इशू होते हैं कंडीशनिंग से। कंडीशनिंग आपके आसपास का माहौल जब आप बड़े हो रहे हो, as a as a baby जब आप बड़े हो रहे हो, आपकी क्या कंडीशनिंग है, आपका, आपके पेरेंट्स का माइंडसेट क्या है, आपके जो एडल्ट्स हैं बड़े हैं उनका माइंडसेट क्या है, वो आपको क्या चीज़ें बार बार बोल रहे हैं, क्या चीज़ें समझा रहे हैं, नहीं समझा रहे हैं, क्या नेगेटिव वर्ड्स या पॉजिटिव वर्ड्स बोल रहे हैं, वहाँ से आपकी कंडीशनिंग होती है। और एग्जैक्टली आप अपने बच्चों के साथ क्या कर रहे हो वो भी आपकी, आप कंडीशनिंग कर रहे हो उनकी, और उस कंडीशनिंग का रिजल्ट होंगे inner Child issues अगर आप किसी भी तरह की नेगेटिव कंडीशनिंग करते हो। एक छोटा सा एग्जाम्पल मैं आपको देती हूँ। अ, हम सब लोग अपनी लाइफ में फ्रेंड्स बनाते हैं या रिलेशनशिप्स में जाते हैं और हम सबको किसी ना किसी लेवल पे कोई ना कोई धोखा, चीटिंग ये सब होता है, नेचुरल है। फ्रेंड्स के बीच में झगड़े भी होते हैं, ये सब नेचुरल है, बिल्कुल होता है। हम्म। अब मान लीजिए आपकी लाइफ में ये बहुत ज़्यादा हुआ है और आपका एक माइंडसेट है कि लोग हमेशा धोखे देते हैं, लोग अच्छे नहीं होते हैं, वो रिलेशनशिप्स में हमेशा धोखा मिलता है क्योंकि आपके साथ वैसा हुआ है। अब जब आप अपने बच्चे को कंडीशन कर रहे हो तो आप वही चीज़ उसके माइंड में भी फीड कर रहे हो कि लोगों पे विश्वास नहीं करना, हमेशा धोखा मिलता है, ज़्यादा ड्रिप नहीं होना रिलेशनशिप में। अब आप उसकी लाइफ में, उसके माइंड में ये चीज़, उसकी सोल में ये चीज़ फिट कर रहे हो, उसकी कंडीशनिंग ऐसी कर रहे हो, तो उसकी लाइफ में वही चीज़ें होंगी, क्योंकि वो उन्हीं चीज़ों को अट्रैक्ट करेगा या करेगी, क्योंकि वो वही समझता है या समझती है। इतने लेवल तक कंडीशनिंग जो है वो आपकी इम्पैक्ट करती है आपके बच्चों को। एक बहुत छोटा एग्जाम्पल मैं हमेशा देती हूँ कि जब एक छोटा बच्चा नीचे गिरता है और हम उसको बोलते हैं अरे चींटी ने मार दिया, चींटी को मार दिया, अरे, या फिर हम अलमारी या फ्लोर को हिट करते हैं कि इसको पिटाई करो, इसने आपको हिट कर दिया, इसने आपको लगा दी, तो वहाँ से भी कंडीशनिंग हो रही है, क्योंकि उसमें फ्लोर की या अलमारी की या किसी भी चीज़ की गलती नहीं है, बच्चे की अपनी वो है कि वो चल रहा है और वो क्रॉल करते हुए या किसी तरह से गिर गया और उसको चोट लग गई, लेकिन आपने उसकी कंडीशनिंग कर दी कि जब भी तुम्हें कुछ होगा उसका ब्लेम तुमने किसी और पे डालना है। अगेन उसको इनर चाइल्ड इशू होगा, क्योंकि वो लाइफ में कभी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं ले पाएगा या ले पाएगी अपने काम की, अपनी चीज़ों की, और वो उसकी लर्निंग के साथ भी अटैच्ड होगा और उसकी कंडीशनिंग के साथ भी अटैच्ड होगा। तो यूजुअली कंडीशनिंग जो होती है वो हमारे लाइफ लेसन के साथ अटैच्ड होती है और इसीलिए हम उस तरह के पेरेंट्स या उस तरह की फैमिली जो है उसको चूज़ करते हैं। लेकिन क्योंकि अल्टीमेट, अ, एम हमारा लर्न करना होता है, इसीलिए अगर आप एज अ पर्सन अपना माइंडसेट चेंज कर रहे हो, एज अ पर्सन आप अपने आप को बेहतर कर रहे हो और अपने बच्चों को बेटर कंडीशनिंग दे रहे हो, तो आप उनकी soul learning में, उनके लाइफलेसन लर्निंग में उनकी हेल्प कर रहे हो, बहुत पॉजिटिव वे में उनको inner Child issues नहीं होंगे। अब बात करते हैं कि inner Child issues से डील कैसे किया जाता है। तो अगर आपको इनर चाइल्ड इशू है या आपको ऐसा लगता है आपको इनर चाइल्ड इशू है और इनमें से कोई भी प्रॉब्लम्स जो मैंने आपको बोली आपको हो रही हैं, आपकी कंडीशनिंग इस तरह की थी, अम, फिर वो चाहे किसी भी चीज़ को लेकर हो, पैसे को लेकर कि आसानी से कुछ नहीं मिलता, बहुत हार्डवर्क करना पड़ता है, या, अ, पैसा अच्छी चीज़ नहीं है, बहुत ज़्यादा पैसे के बारे में नहीं सोचना है, इस तरह की कोई भी चीज़ें जो आप बार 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 सुनते हो या बार बार आपको बोली जाती हैं, वो सब आपके inner Child के साथ कनेक्ट होती हैं, आपकी सोल के साथ कनेक्ट होती हैं और उसी से आपकी कंडीशनिंग होती है। तो, अ, अब कैसे इस चीज़ से हम डील करेंगे? सबसे पहले जो इस चीज़ से डील करने का तरीका है वो है सब आपके आगे की जनरेशन के लिए कि अपने बच्चों की कंडीशनिंग जो है वो सही तरह से कीजिए, उनको गलत कंडीशनिंग मत दीजिए, कोई भी नेगेटिव थॉट, कोई भी नेगेटिव चीज़, कोई भी नेगेटिव आइडिया उनके माइंड में बिल्कुल मत डालिए। जो भी आप उनको बोलने वाले हैं एक बार सोचिए और फिर बोलिए। ऐसे मत सोचिए कि मेरा ही बच्चा है जो मर्जी बोल दो, एक बार सोचिए और फिर बोलिए। तो वो आपको आगे की जनरेशन के लिए inner Child problems से आपके बच्चों को बचाने के लिए मदद करेगा। सेकेंड, आपको ऑलरेडी है ये इशू, तो सबसे पहले तो आप आइडेंटिफाई करोगे कि आपको इशू क्या है, क्या है नेगेटिविटी या कोई ऐस, क्या ऐसा नेगेटिव इमोशन या क्या ऐसा नेगेटिव सिचुएशन है जो आपकी लाइफ में है, क्योंकि वो आपकी inner Child से रिलेटेड है। तो कोई भी इशू हो सकता है, लेकिन जो रीअकरिंग है, एक पैटर्न है आपकी लाइफ में, बार बार आपको तंग करता है, वो इशू आपके inner Child से रिलेटेड हो सकता है।
सेकंड, उसके बाद आपने उसका रूट कॉज फाइंड करने की कोशिश करनी है। इन ऑल सर्कमस्टांसेस हो सकता है हर बार आप रूट कॉज ना आइडेंटिफाई कर पाएँ, क्योंकि कई बार ये inner Child issues जो होते हैं ये बहुत ज़्यादा डीप रूटेड होते हैं, बहुत पास्ट में बहुत छोटे होते से होते हैं, तो वो आप कॉज जो है वो ढूंढ नहीं पाएंगे क्योंकि उस वहाँ तक आपकी मेमोरी ही नहीं जाएगी। लेकिन फिर भी जितना भी क्लोज कॉज जो है वो आप ढूंढ सकते हैं, कारण जो आप ढूंढ सकते हैं जहाँ पे वो चीज़ आपकी लाइफ में रिपीट हो रही है या कोई आपको वो चीज़ बार बार बोल रहा है या कोई सर्कमस्टांसेस हो रही हैं जो बार बार हो रही हैं, जो आपके उस इमोशन को ट्रिगर कर रही हैं, उस सिचुएशन को ट्रिगर कर रही हैं, तो वो आपका रूट कॉज होगा। ज़रूरी नहीं है आपको वो बचपन में ढूंढना है, ये कभी भी हो सकता है आपकी लाइफ में, तो वो आपका रूट कॉज होगा। तो आपने रूट कॉज इशू आइडेंटिफाई करना है। अगर आप रूट कॉज नहीं भी आइडेंटिफाई कर पाए तो आपने एटलीस्ट प्रॉब्लम आइडेंटिफाई ज़रूर करनी है कि क्या इशू है जो आपको हो रहा है आपकी लाइफ में, जिसके कारण एक नेगेटिव पैटर्न या एक नेगेटिव सिचुएशंस आपकी लाइफ में बार बार रिपीट होती हैं, आप अपनी soul path पे नहीं जा पाते हो या आप अपनी सोल के साथ कंप्लीटली पॉजिटिव नहीं रह पाते हो। उसके बाद आपने आ, सबसे पहला एक काम जो करना है वो करना है अपने inner Child के लिए एक लेटर लिखना है। तो आराम से पेन पेपर लेके बैठिए, उस इशू को लिखिए, फिर सोचिए वो इशू कहाँ से आया है। फिर जब आप उस इशू के बारे में सोचेंगे वो कहाँ से आया है, तो अपने inner Child को, अपने आप को रीअश्योर कीजिए कि अब मैं तुम्हारे साथ हूँ, मैं आप ह्यूमन, आप अपनी सोल के साथ हो, आपकी सोल आपका inner Child है, आपकी अपनी सोल के साथ हो, आप अपनी सोल को समझते हो, आप मैं अपनी सोल को समझती हूँ, मैं तुम्हें समझती हूँ, मैं तुम्हें एक अच्छी ज़िंदगी, एक अच्छी लर्निंग और अपनी लर्निंग की तरफ ले जाने के लिए मैं बिल्कुल तैयार हूँ, हर तरह से तुम्हारा साथ देने के लिए, हर तरह से तुम्हें आगे ले जाने के लिए। और आज से हम अपनी ज़िंदगी को कम्प्लीटली बदलेंगे और हम पॉजिटिव थिंकिंग के साथ, अपनी लर्निंग के साथ आगे बढ़ेंगे। और जब आप ये लेटर अपने आप को लिखेंगे तो उस टाइम पे आपने सारे कॉजेज़ अपने लाइफ में जो भी चीज़ें आपकी सिचुएशंस नेगेटिव हुई हैं वो भी लिखनी है, उन्होंने आपको कैसे इम्पैक्ट किया आपने वो भी लिखना है, उसमें से आपकी क्या लर्निंग हुई, किस तरह से आपने उसमें से सीखा वो भी लिखना है। और उसके बाद अपने आप को रीअश्योर करना है कि अब एज अ चाइल्ड आप अपनी सोल का ध्यान रखोगे और जैसे हम अपने बच्चों के लिए सब कुछ अच्छा बोलना चाहते हैं, अच्छा करना चाहते हैं, वैसे ही आप अपने आप के लिए, अपनी सोल के लिए सब कुछ अच्छा बोलोगे और सब कुछ अच्छा करोगे। और फिर आपने उस चीज़ को प्रैक्टिस में भी लाना है। अब क्या होता है, लिखना जो है ना हम सबकी हैबिट से निकल चुका है, तो हमें लिखना बहुत मुश्किल होता है। तो अगर आप नहीं लिख सकते हो तो फ़ोन पे रिकॉर्ड कीजिए वॉइस रिकॉर्ड में, और फिर उस रिकॉर्डिंग को एक बार बैठ के आराम से सुनिए और फिर उस रिकॉर्डिंग को बेशक डिलीट कर दीजिए। तो उससे क्या होगा, आपने बेसिकली आपने अपनी सोल को अपने बच्चे की तरह लेना है। आप किसी भी एज में हो, आपने अपनी सोल को अपने बच्चे की तरह लेना है और उसको वो एश्योरेंस देनी है। जैसे आप एक बच्चा जो गिर जाता है, उसको चोट लग जाती है, उसको कुछ तकलीफ़ होती है, आप उसको रीअश्योरेंस देते हो कि सब ठीक हो जाएगा, मैं तुम्हारे साथ हूँ, तुम्हें डरने की ज़रूरत नहीं है, उस तरह से आपने अपनी सोल को एक रीअश्योरेंस देनी है उस लेटर में। और जब आप वो करेंगे तो स्लोली एंड ग्रेजुअली आप देखेंगे आपका inner Child हील हो रहा है। वो लेटर आप एक बार, दो बार, तीन बार, जब तक आपको लगे कि आप उसमें पूरी तरह कंप्लीटली वर्क कर पा रहे हो तब तक आपने रिपीट करना है। दूसरा, आपने अपनी कोई भी ऐसी हॉबी या पैशन आइडेंटिफाई करना है जो as a child, as a baby आप करते थे, मतलब आपको अच्छा लगता था एज अ किड, वो चाहे कुछ भी हो, मतलब आपको लगे कि अरे ये तो अटरली स्टूपिड है, मतलब मान लो आपको कुछ कलेक्ट करने का शौक़ हो, किस तरह के टॉयज़ का शौक़ हो, किसी तरह की कोई भी गाने का शौक़ हो, किस तरह की पोइम का शौक़ हो, किस तरह के कपड़ों का शौक़, जो भी आपका पैशन है, आपने ये नहीं सोचना है कि मैं स्टूपिड लगूंगी या मैं स्टूपिड लगूंगा, ये थोड़ी हो सकता है, अब ये तो बचपन की बात है। नहीं, हम सब में, मैंने बोला सोल हमेशा हमारे साथ है, तो हमारा बचपन हमेशा हमारे साथ है। तो अपना पैशन या हॉबी जो है वो ढूंढनी है। अगर आपको नहीं अच्छा लगता तो उसको दूसरों के साथ शेयर करना तो एब्सोल्युटली फाइन, आप सिर्फ अपने लिए वो कर सकते हैं, लेकिन अपना एक पैशन या हॉबी ढूंढनी है जो एज अ चाइल्ड आपको अच्छी लगती थी। और मैं एज अ चाइल्ड इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि जितना, जितने टाइम हम बचपन में होते हैं ना, तब तक हमारी सोल जो होती है वो फ्रेश होती है, मतलब वो कनेक्टेड होती है, वो अपने पाथ पे होती है, वो एक अलग जोन में होती है। जैसे जैसे हम बड़े होते जाते हैं ना, वैसे वैसे ह्यूमन माइंड और एटमॉस्फेयर और कंडीशनिंग ओवर पावरिंग हो जाती है और सोल जो है वो अंदर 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 धंस जाती है। That's inner child problem. तो आपने अपनी कोई हॉबी फॉलो करनी है। उसके अलावा अगर हो सके तो आपने, अ, छोटे बच्चों के साथ कुछ समय बिताना है। तो अगर आपके आसपास छोटे बच्चे हैं, अम, आपके पास एबिलिटी है, आप किसी, अ, ऑर्फनेज में जा सकते हैं या किसी स्कूल में जा सकते हैं, स्पेशल एनेबल्ड किड के स्कूल में जा सकते हैं, छोटे बच्चों के साथ टाइम स्पेंड कर सकते हैं। तो छोटे बच्चों के साथ टाइम स्पेंड करना है और नोटिस करना है वो कैसे रिएक्ट करते हैं चीज़ों को लेकर, उनकी क्या नीड्स हैं, अ, वो, वो कैसे, अ, चीज़ों को लेकर रिस्पॉन्ड करते हैं, कैसे उनको एक्साइटमेंट होती है, कैसे वो खुश हो जाते हैं एकदम, उन चीज़ों को नोटिस करना है और उन क्वालिटीज़ को अपनी लाइफ में इन्वाइव करने की कोशिश करनी है। जब आप उन क्वालिटीज़ को अपनी लाइफ में लाएंगे, जब आप अपनी लाइफ में छोटी-छोटी चीज़ों में खुशियाँ ढूंढना समझेंगे, जब आप खुश होना समझेंगे, जब आप टेंशन लेना, वरी करना, हमेशा फ्यूचर के बारे में सोचना, हमेशा नेगेटिव लोगों के बारे में सोचना, नेगेटिव सिचुएशंस के बारे में सोचना बंद करेंगे, कोई एक अच्छी चीज़, एक अच्छी हॉबी फॉलो करेंगे, समझेंगे कि आप और आपका inner Child, आप ऑलरेडी दो हो, मतलब आपकी बॉडी और आपका सोल, आप ऑलरेडी दो हो, आप ऑलरेडी कंप्लीट हो, आपको बाहर कंप्लीशन ढूंढने की ज़रूरत नहीं है। तो धीरे-धीरे आप उस जोन में आएंगे जहाँ पे आप खुद में बिल्कुल हील्ड होंगे, और जब आप खुद में बिल्कुल हील्ड होंगे तो ऑटोमेटिकली आपका एटमॉस्फेयर, आपकी लाइफ, आपकी जो भी लोग हैं आपके आसपास, वो सब भी आप मिरर करोगे, वही चीज़ मिरर होगी और वही चीज़ें, वैसी ही अच्छी चीज़ें आपकी लाइफ में आएंगी। उसके अलावा इनर चाइल्ड मेडिटेशंस बहुत सारी हैं, बहुत अनगिनत यूट्यूब पे पड़ी हैं, आप कोई भी inner Child मेडिटेशन कर सकते हो। मैं कोशिश करूँगी inner Child मेडिटेशन बनाने की। मेरा घर रोड हेड पे है, बहुत गाड़ियाँ आती जाती हैं, तो मेडिटेशंस बनाना थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो जाता है गाइडेड, बट मैं कोशिश करूँगी वो बनाने की भी जल्दी ही। आ, लेकिन, आ, फ-, इन चीज़ों को भी अगर आप फॉलो करोगे ना तो आपकी लाइफ में बहुत मेजर हीलिंग्स होंगी। और बेसिक inner Child आपकी सोल है, आपको समझना है, आपका कोर एसेंस है, आपको समझना है। तो I hope ये वीडियो आपकी मदद करे।
मैसेज ले लेते हैं एक आप लोगों के लिए, और अगर हो सके तो वीडियो को सबके साथ शेयर करें, अपने सोशल मीडिया पे शेयर करें और लोगों को भी हेल्प मिलेगी, क्योंकि बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स इसको लेकर हैं और उनमें से बहुत सारे बहुत कंफ्यूजिंग हैं। तो आप और लोगों को भी हेल्प मिलेगी। वीडियो को लाइक करेंगे, लाइक बटन प्रेस करके तो वीडियो सर्चेबल होगी, और सब्सक्राइब कर सकते हैं तो करिए चैनल को। बात करते हैं आप लोगों के लिए क्या मैसेज है। तो एंजल्स मैसेज फॉर व्यूअर्स। ओके, बहुत सारे कार्ड्स आ गए हैं, बट फिर भी मैं कोशिश करती हूँ। <laughs> सो वाह, मुझे ऐसा लगता है कि ये कार्ड्स ना कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा कनेक्ट करते हैं जो हमने आज बात की है उससे। और क्योंकि सबसे पहला कार्ड आया है रीजनरेशन का। रीजनरेशन होता है जहाँ पे आप अपने आप को रीबिल्ड करते हो, दोबारा से स्टार्ट करते हो, अपने आप पे बिलीव करते हो और आप जानते हो कि जो भी सिचुएशंस हैं आपकी लाइफ में, आपके पास एनर्जी है, आप उन चीज़ों को दोबारा से जनरेट कर सकते हो, अपनी लाइफ को दोबारा से बना सकते हो। तो एक नई बिगनिंग है। यहाँ पे नीचे सब कुछ जल गया है, लावा है, लेकिन यहाँ पे जो ऊपर पेड़ है उसमें नई पत्तियाँ आ रही हैं, तो रीजनरेशन। और जब आप अपनी लाइफ को, अपने आप को रीजनरेट करते हो तो स्लोली धीरे धीरे आप बिल्डिंग ब्लॉक्स, तो धीरे धीरे आप उसके ऊपर बिल्ड करते हो, अपनी लाइफ को बेहतर बनाने की कोशिश करते हो, चीज़ों को बेहतर बनाने की कोशिश करते हो। उसके बाद आया है कार्ड पॉइज्ड। और जब आपने वो सब करना है तो आपको खुद में, अपने आप में एक पॉइज, एक अच्छा फील, अपने आप में विश्वास, अपने आप में एनर्जी जो है उसको फील करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। जब आप अपने पॉइज में रहोगे, जब आप अपनी एनर्जी में रहोगे तो डेफिनेटली गो द डिस्टेंस बहुत आसान होगा। वो डिस्टेंस जो है उसको कंप्लीट करना बहुत आसान होगा, आ, उन एनर्जीज़ को समझना और अपनी एनर्जी, चीता एनर्जी, उस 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 डेस्टिनेशन की तरफ फास्ट जाना, अपने लाइफ लेसन, आपकी लाइफ लर्निंग, या अदरवाइज़ भी अगर आप किस तरह की नई जॉब शुरू कर रहे हो, नई बिगनिंग कर रहे हो अपनी लाइफ में, तो उसके ऊपर बिल्ड करना और उस बिल्डिंग, उस उस बिगिनिंग को आगे लेके जाना। And when you do that तो स्लोली एंड ग्रेजुअली आपके, आप बिटवीन द वर्ल्ड्स, आप एक एक दुनिया से दूसरी दुनिया की तरफ शिफ्ट होते हो and you are getting towards more brighten, बहुत बेहतर दुनिया की तरफ, बहुत ब्राइट दुनिया की तरफ, नए सन की तरफ, नए सूरज की तरफ। तो इसका मतलब ये भी है कि लाइक I said, शुरू में भी मैंने बोला कि आपकी लाइफ में कोई भी चीज़ जो है जो एंड हुई है या नई तरह से बिगिन हो रही है, नया कोई कम्युनिकेशन आ रहा है, तो आपके पास एबिलिटी है। अगर आप अपने आप में पॉजिटिव फील करेंगे, अपनी एनर्जी में विश्वास रखेंगे, अगर आप बिलीव करेंगे कि आप उस डिस्टेंस को कवर कर सकते हो और एक्चुअल में अचीव कर सकते हो जो आपको अचीव करना है, और ये जो ट्रांजिशन है बिटवीन द वर्ल्ड्स, इससे नहीं डरेंगे, तो डेफिनेटली चीज़ें जो हैं वो बेहतरी की तरफ जा रही हैं। दिस ऑल्सो मीन्स कि हो सकता है कि आपकी लाइफ में कोई ऐसा चेंज हो रहा हो जहाँ पे you getting closer, आप पास जा रहे हो उस चीज़ के जो आप चाहते हो कि आपको पता लगे या आप चाहते हो कि सामने आए, तो वो वो एक और मीनिंग हो सकता है इसका। बाकी मैं आपके साथ मिलूंगी अगली वीडियो के साथ। आपके मन में कोई भी सवाल हैं तो वो सवाल कमेंट सेक्शन में डालिए।
अगर आपके मन में कोई भी और वीडियोस हैं जो आप जानना चाहते हैं चीज़ें उनके बारे में, तो वो कमेंट सेक्शन में डालिए। मैं कोशिश करूँगी जैसे एज एंड when, जैसे जैसे मैं बना पाऊँगी, जैसे जैसे मुझे मेरे गाइड से डाउनलोड मिलेगा वैसे वैसे मैं वो चीज़ें आपके साथ शेयर करूँगी। बाकी खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। Thank you so much, bye bye.